हेलो गुड मॉर्निंग गाइस तो सबसे पहले मैं यहाँ पर खोल रही हूँ शीशा, ही बंद करके सोते हैं, पहले हम नहीं करते थे। और अभी देख सकते हैं उठने में आज काफ़ी लेट हो गई, टाइम हो चुका था साढ़े पाँच बजे का, सवा पाँच बजे उठती थी लेकिन साढ़े पाँच। और आज संडे है और मम्मी का आज दो साल हो जाएंगे मम्मी को, तो हमें कुछ मतलब ब्राह्मणी वगैरह को भोग भोजन वगैरह करवाना था। और पशु देख सकते हैं किस तरह से, क्योंकि दीदी तो लेट ही ना चारा डालती थी, बट जब से मैं डाल रही हूँ ना, दीदी बीमार हो रही है, तो मैं मेरी उठने की पाँच बजे की या पाँच पाँच पर पाँच दस पर उठ जाती हूँ। तो आज थोड़ा लेट हो गया था, काफ़ी उजाला हो गया था, संडे था वैसे, बट काम आज काफ़ी ज़्यादा थे। संडे को भी इतना ज़्यादा काम होते हैं हम हाउस वाइफ को। तो सबसे पहले मैंने गोबर डालने के बजाय इनको साइड में कर दिया ताकि इनको पहले चारा डाल दूँ, उसके बाद गोबर डाल लूँगी, क्योंकि इनको चारा नहीं डालूँगी तो इस तरह से ही चक्कर काटते रहेंगे काटते रहेंगे। और मैं कपड़े वगैरह अभी लेट ही चेंज करती हूँ, क्योंकि जिया जी है वो साढ़े सात बजे के करीब बनाते हैं। और मैंने सॉक्स पहन रखी है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप सॉक्स क्यों पहने रहते हो, तो मैं रेगुलर नहीं पहनती सॉक्स, कभी-कभी पहनती हूँ, क्योंकि मेरी एरिया इतनी ज़्यादा फट चुकी हैं, गर्मी आते ही मेरी एरिया फट जाती हैं, सर्दियों में मेरी एरिया ठीक रहती हैं, मेरे साथ उल्टा है पता नहीं क्यों। तो यहाँ पर बाट डाल देती हूँ, भूसा डाल दिया है पशुओं को, और बस इनको मिक्स करने के बाद गोबर वगैरह डाल दूँगी। और देखते ही देखते इतना जल्दी उजाला निकल जाता है, क्योंकि गर्मियों में मतलब उजाला पाँच बजे के करीबन निकल जाता है। और दीदी तो अभी उठी भी नहीं है, पता नहीं वो कब उठेगी। और रात को आज मैंने भी टैबलेट ले ली थी, इसकी वजह से मेरे को इतना ज़्यादा मतलब नींद ही नींद आ रही थी पूरी रात, पता नहीं मैं कहाँ पड़ी थी, मेरे को होश ही नहीं था। अचानक से एकदम से झट से आँख खुली, इतना टाइम हो गया। क्योंकि मैं अलार्म कभी लगा के नहीं सोती है, मैं अपने आप ऑटोमेटिकली सोच के सोती हूँ ना कितना बजे उठना है, उसी टाइम पर मेरी ऑटोमेटिक आँख ज़रूर खुल जाती हैं। आज मैं साढ़े डेढ़ बजे के करीबन भी खुली थी, लेकिन उस टाइम तो उठने का कोई फ़ायदा था नहीं। मैं ये सोच के सोई थी कि मैं पौने पाँच बजे या पाँच बजे के करीबन उठूँगी, लेकिन दस पंद्रह मिनट लेट हो गए। चलो कोई बात नहीं, कर लेंगे काम तो। ये है कि जो ब्राह्मणी को भोजन करवाना है वो सुबह सुबह करवा दिया जाए तो सबसे बढ़िया बात है। फिर उसके बाद पहले कह रहे थे कि अनाथ आश्रम में जाएंगे, मैंने तो कहा था कि अनाथ आश्रम में बच्चों को भोजन वगैरह करवा के आएंगे, लेकिन आज इनको कहीं जाना था इस वजह से, और दीदी भी बीमार थी तो इतना ज़्यादा बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता अकेले, और काम भी होते हैं घर के। तो ये बोले कि वैसे ही गौशाला में मतलब पर्ची कटवाएंगे, मतलब जो होता है दान पुण्य वहीं पर करके आ जाएंगे, फिर देख लेना कभी। तो हमारे यहाँ पर होता ये है कि मम्मी का भी जो जैसे एक साल हुआ था, फिर पापा का एक साल फरवरी में हुआ था, और पापा के हवन के बाद फिर मम्मी का, मतलब ऐसे हमारे हर दो साल हो गए मम्मी को। अभी आज के दिन मम्मी का एक्सपायर हुआ था, और पापा के थोड़ा बहुत दान पुण्य करना चाहिए। मैं कहती हूँ कि या तो बुज़ुर्ग आश्रम में जाना चाहिए, या जैसे जो गरीब लोग होते हैं उनको। तो पापा के में तो सर्दी थी तो कंबल वगैरह हम डिस्ट्रीब्यूट करके आए थे, गौशाला में ही करके आए थे, और उसमें फिर भी इक्यावन सौ रुपये का दान पुण्य भी करके आए थे। और इस बार भी बोल रहे हैं कि दान पुण्य ही करके आ जाएंगे। पहले हम सोच रहे थे अड़ोस पड़ोस में कहीं भी ऐसा आश्रम हो जहाँ पर मतलब।
बुज़ुर्ग हो, वो उनको कुछ दान पुण्य दे के आए ताकि उनको एक खुशी मिले, इस तरह के लोगों की हेल्प करनी चाहिए। अभी फिर उन्होंने काफ़ी देर सर्च करने के बाद पता चला कि एक रेवाड़ी में था और गुड़गांव में भी काफ़ी थे, बट इनको इतना कंफर्म नहीं था, इनके पास मतलब फ़ोन नंबर वगैरह नहीं थे तो बोले कि नेक्स्ट ईयर या कभी फिर करेंगे ना, तब पहले उनसे कांटेक्ट वगैरह कर लेंगे, कितना क्या लेकर आना पड़ता है तो तब उनको फिर हम मतलब भोजन वगैरह करवा के आ जाएँगे। इस बार गौशाला में ही करके आ जाते हैं। तो इस बार भी वैसे गौशाला में भी मतलब हेल्प होती है, गायों का धर्म ही होता है। गौ माताओं के लिए कितना दान, ये जो चारा वगैरह आता है वो हम जैसे लोगों का दान पुण्य कर कर ही मतलब वो चलाते हैं। तो मैंने गोबर वगैरह डाला, तभी पानी भी आ गया था और जो पानी आता है वो छः बजे आता है तो छः बज चुके थे। पानी आ चुका है और अभी फटाफट से मैं यहाँ पर इसमें लगा देती हूँ और साफ़ सुथरा घर पड़ा हुआ है, बिल्कुल बिल्कुल साफ़ जैसे रहता है ना हमारा, क्योंकि मैं बार बार में एक भी पत्ते वगैरह नहीं, रात को बिल्कुल साफ़ सुथरा था तो और रात को भी पानी आया था तो टैंक तो भरा हुआ थोड़ा सा खाली था, बस इसको छोड़ देती हूँ। उसके बाद मैं पीने के पानी वगैरह भर लेती हूँ और तो अभी मैं नाले को इसी में छोड़कर जा रही हूँ, तब सबसे पहले किचन में जाऊँगी, पानी पीऊँगी, उसके बाद चाय बनाऊँगी, बच्चों का दूध वगैरह गर्म करूँगी, बच्चे वगैरह आराम से सो रहे हैं, स्कूल जाना होता है तो थोड़ा जल्दी उठ जाते हैं और मैंने इसको बंद कर दिया था ताकि उनको पता भी ना चले। तो देख सकते हैं आप चारों तरफ़ अंधेरा ही अंधेरा, मैंने ओपन भी नहीं किया है।
तो गाइस वैसे तो बादल हो रहे हैं बट अभी मैं मशीन लगा लेती हूँ, पानी भर लिया है मैंने फटाफट से, उसके बाद किचन में जाऊँगी।
किचन में जाने से पहले मैंने सोचा चलो मशीन लगा लेती हूँ, क्योंकि एक घंटे के लिए पानी आता है, अभी ज़्यादा नहीं आता है, तो एक घंटे में यूँ है कि मेरे कपड़े वॉश हो जाएँगे। ज़्यादा तो नहीं है, रोज़ वॉश हो जाते हैं ना, तो मतलब थोड़े होते हैं, दो चक्कर मुश्किल से बनते हैं। बट फिर टावल वगैरह डाल देती हूँ या कभी बेडशीट वगैरह हो जाती है तो कुछ तो कुछ होता ही रहता है। दीदी भी उठ चुकी थी और पहले मशीन लगाते हैं, उसके बाद किचन में जाएँगे। हस्बैंड भी आज घर पर ही हैं तो वो आराम से सो रहे हैं, उनको थोड़ा लेट ही उठाऊँगी, अभी नहीं उठाऊँगी क्योंकि संडे का दिन ही होता है उनके लिए। वैसे तो हमारे पास भी, बट हमें दोपहर में थोड़ा आराम मिल जाता है। वो मतलब भाई मंडे टू सैटरडे अपनी ड्यूटी करते हैं तो उनको बिल्कुल भी आराम नहीं होता। संडे के दिन ही थोड़ा होता है कि थोड़ा लेट उठे लेट उठे। वैसे लेट तो क्या, अभी पशु नहलाने के लिए उठेंगे, बट आधे घंटे बाद फिर उनको मैं कॉफ़ी दूँगी बना के, तब जाकर उठेंगे। वो ब्लैक कॉफ़ी पीते हैं सुबह। तो कपड़े देख सकते हैं, वैसे तो काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, मैं कह रही थी थोड़े हैं थोड़े हैं, निकालते निकालते आप देख सकते हैं कितने सारे हो गए हैं। तो मैं आ गई थी किचन में और यहाँ पर बच्चों का दूध, मेरा पानी गर्म कर रही हूँ और बच्चों का मतलब दूध गर्म करूँगी। उसके बाद हस्बैंड के लिए ब्लैक कॉफ़ी बनाऊँगी, दीदी के लिए चाय बनाऊँगी, तो सबको दे देती हूँ फटाफट से और उसके बाद आपसे मिलती हूँ मैं। तो यहाँ पर दूध वगैरह गर्म होगा, मेरा पानी गर्म होगा, तब तक मैं डाल लेती हूँ, मतलब दही वगैरह निकाल लेती हूँ, इसको फ्रिज में रख दूँगी और इसमें रई लगा देती हूँ।
सो गाइस मक्खन तो निकल चुका है। अभी मैं बर्तन स्टैंड पर लगा देती हूँ और उसके बाद मैं थोड़े से आलू उबालने के लिए रखूँगी। जो अभी टाइम हो रहा है वो साढ़े सात बजे का हो रहा है। मक्खन वगैरह निकाल दिया, बर्तन स्टैंड पर लगा दिए, बाहर का सारा काम निपटा चुकी हूँ और कपड़े सारे वॉश हो चुके हैं। एक बार दोबारा से मशीन लगाऊँगी क्योंकि बच्चे नहा रहे हैं तो उनके कपड़े भी मैं अभी साथ साथ वॉश कर दूँगी। और आज मम्मी को दो साल पूरे हो गए हैं तो आज हम मतलब ब्राह्मणी को भोग करवाएँगे मतलब भोजन करवाएँगे। तो अभी मैं सबसे पहले सारे घर में लगा लेती हूँ पोछा। टाइम ज़्यादा नहीं हुआ है और बाहर का सारा धो दिया है, पशुओं को मैंने नहला दिया था, गाड़ी वगैरह सब कुछ धो दी है। साढ़े सात बजे पानी चला जाता है, उससे पहले सब कुछ, और बच्चे अभी नहा रहे हैं। तो एक बार मैं धोकर आ गई हूँ और बच्चे नाले से ही नहा रहे हैं तो एक बार मैं मतलब एक बार और धो दूँगी। तो दोबारा से अभी पानी डालूँगी मशीन में और एक बार आपको दिखा देती हूँ, फिर किचन समेटूँगी। मतलब किचन समेटना तो क्या है, कुछ बर्तन है ये इसमें रख दूँगी, फिर उसके बाद पोछा लगाकर यहाँ पर मैं खाने की तैयारी करूँगी। खाने में कुछ ज़्यादा नहीं बनाऊँगी, बस सिंपल हलवा, पूरी साग और <clears throat> दही वगैरह रायता है। मतलब ऐसे तो मीठा का भोग ही लगाना चाहिए। तो मैं दोबारा से झाड़ू निकाल रही हूँ। एक बार मैंने आँगन में झाड़ू निकाली थी, लेकिन आज हवा और बारिश वाला मौसम हो रहा है तो बार बार में धूल मिट्टी आ रही है तो पोछा लगाने से पहले एक बार झाड़ू दोबारा निकालना पड़ेगा। तो फटाफट से निकालते हैं, उसके बाद मिलते हैं आपसे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मशीन में दोबारा से मैंने कपड़े चला दिए हैं, बच्चे नहा रहे थे और यहाँ से यहीं पर बैठकर नहाए थे। मैंने यहाँ का सारा वॉश कर दिया है। उसके बाद पशुओं को हस्बैंड ने नहला दिया है और यहाँ से दीदी ने मतलब झाड़ू वगैरह लगा दी, बाट भी रख दी है बनाने के लिए। वैसे दीदी आज से पहले कभी काम नहीं करती लेकिन आज उसको पता है कि ब्राह्मण को खाना खिलाना है तो जल्दी जल्दी कर, तो थोड़ा बहुत उसने काम करवा दिया। और मेरी बेटी यहाँ पर रेडी हो चुकी है, इसके हेयर वॉश किए हैं आज और इसने ये वाला सूट पहना है तो काफ़ी क्यूट लग रही है। और सारे बच्चे नहा लिए हैं, सारे रेडी हो चुके हैं। और ये कह रही मम्मी आज क्या बना रहे हो, क्या बना रहे हो, क्योंकि बच्चों को पता चल जाता है तो फिर उनको संडे के दिन भूख भी जल्दी लगती है। तो हलवा मेरा बन चुका था, आप देख सकते हैं। और इसमें बना दी थी मैंने आलू की सब्ज़ी और ये भंडारे वाली सब्ज़ी है। बच्चे बोले रायता बना दो, तो मैंने रायता बना दिया। और ये रात को हस्बैंड कई पार्टी में गए थे तो ये पत्थर लेकर आए थे, जो लड्डू वगैरह होते हैं, बर्फ़ी वगैरह, तो वो थी। और यहाँ पर बस मैं फटाफट से सबसे पहले दो गाय की रोटियाँ निकाल देती हूँ, उसके लिए मम्मी के भोग की निकाल दूँगी। फिर ब्राह्मणी से फ़ोन, ताई से फ़ोन कर देंगे तो वो आ जाएगी, खाना खा लेगी। उसके बाद बच्चों को खाना खिलाएंगे। तो इस तरह से आज मतलब मैंने नौ बजे तक मतलब उनको करवा दिया था खाना वगैरह सब कुछ। तो गाइज आ गई थी ताई जी और ये मम्मी की तस्वीर यहाँ पर हस्बैंड नहाए, उसके बाद पूजा वगैरह की, क्योंकि जिया जी अभी ड्यूटी से आए थे और पोछा वगैरह अंदर दीदी ने लगाया था आज, क्योंकि मैं फिर किचन में लग गई थी नहाने धोने के बाद तो मेरे को थोड़ा लेट हो गया था, तो अंदर का पोछा दीदी ने लगाया था। उसके बाद बर्तन वगैरह मैं बाद में साफ़ करती रहूँगी, बाहर का हमारा काम पहले ही हो चुका था। और ये ताई जी है, और ताई जी बिल्कुल मम्मी जैसी, जैसे मेरी सास थी ना, जैसे कि जैसे इतनी ही हेल्दी, ऐसे ही नैन नक्शा ऐसे लगती है। तो बस ये आ चुकी थी और चाची भी हैं, तो चाची के लिए भी अभी दीदी खाना लेकर आ रही हैं, तो बस इनको भी खिला देंगे। और मेरी बेटी साथ में बैठ गई थी, <laughs> बोली मैं भी माँ जी के साथ ही खाना खाऊंगी, माँ जी के साथ ही खाऊंगी, तो बेटी को भी यहाँ पर बैठा दिया था। और उसके बाद इनको जो दान दक्षिणा देनी थी वो दे दिया था। और बस इस तरह से ही हमने भोग करवाया था। हम ताई जी को ही खाना खिलाते हैं, कोई भी मतलब करते हैं तो मतलब जैसे छोटा मोटा जो होता है या पापा जी का करते हैं तो ताई जी के जो बेटे हैं उनको खिलाते हैं। ताई जी के हस्बैंड अभी एक्सपायर हो गए थे पीछे हाँ जो हमारी नई साल होती है ना, एक एक जनवरी को। तो बस यहाँ पर भोग वगैरह करवा दिया था और उसके बाद मेरी बेटी ताई जी के साथ ही चली गई थी। ये किसी, पता नहीं इसकी हैबिट ऐसी हो गई, किसी को भी कहते हैं कि मैं आपके साथ चलूँगी, आपके साथ। ताई जी की भी छोटी सी ही बेटी है मतलब पोती है मेरी बेटी जितनी सेम, मेरी दोनों मतलब एक ही उम्र की हैं, तो उनके घर चली गई थी ये। तो यहाँ पर आ चुका था हमारा ब्रेकफास्ट, सबको खाना वगैरह खिलाने के बाद मैंने आज बनाए थे पनीर के पराठे मेरे और हस्बैंड के लिए और दही।
गाइस जो अभी टाइम हो रहा है वो बारह बज गए हैं। थोड़ी देर मैं लेटना चाही थी, साढ़े ग्यारह बजे मेरा काम सारा ख़त्म हुआ था। बर्तन वगैरह साफ़ करके किचन को मैंने दोबारा से समेटा था क्योंकि मतलब जब खाना वगैरह बनाई थी तो काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाता है। और उसके बाद बर्तन सारे हो गए थे बहुत सारे। और अभी सभी नहा लिए थे, हस्बैंड और मैं सुबह नहा लिए थे, बच्चे भी सुबह नहा लिए थे, दीदी और जिया जी भी नहा गए। और अभी वो डॉक्टर की गई है दीदी, हस्बैंड गए हैं दवाई दिलाने के लिए। और मैं सोच रही थी थोड़ा आराम करूँगी, उसके बाद फिर लंच बनाने के बाद ही एक बार अपने सारे कपड़े आयरन करूँगी, क्योंकि आज संडे है ना तो शाम को तो वैसे काम तो करना ही है। बट थोड़ा आराम करने के बाद ही काम करने का मन करता है तो कपड़े तो आज ज़रूर फिटिंग वगैरह मारूँगी। और बच्चों के कल से एग्ज़ाम है, बट अभी वो टीवी देख रहे हैं और बाहर कभी बादल होते हैं, कभी आंधी का सा मौसम होता है तो पता नहीं आज कैसा मौसम हो रहा है। वैसे ठंडी हवा चल रही है, पता नहीं कहीं बारिश वगैरह हुई थी, यहाँ पर तो नहीं हुई हमारे। तो मैं एक बार आपको बाहर का मौसम दिखा देती हूँ और मैं पहले लंच तैयार कर लेती हूँ, क्योंकि हस्बैंड जाएँगे कहीं तो वो अपना लंच लेकर ही जाएँगे, अदरवाइज़ लेट हो जाएगा शाम तक आते आते तो फिर रात को लेट हो जाता है उनका। तो वो दो बजे या डेढ़ बजे के करीबन लंच करते हैं हमेशा ही। मेरे को तो इतना भूख नहीं लगती, क्योंकि मैंने सुबह आज हमने पनीर पराठा बनाया था और अभी भी मैं पालक पनीर बनाने जा रही हूँ, तो प्रोटीन का अच्छा सोर्स हो जाएगा हमारा। रात को बिल्कुल हल्का फुल्का कुछ खा लेंगे। अभी दही और पनीर मतलब पालक का रायता और पनीर बनाऊँगी, तो फटाफट से पहले बना लेती हूँ, उसके बाद मिलती हूँ। सकते हैं मौसम बिल्कुल धुंधला धुंधला हो रहा है और साफ़ सुथरा घर है, गाड़ी लेकर चले गए। बाहर का मौसम देख सकते हैं और बादल से हो रहे हैं और बिल्कुल साफ़ सुथरा पशुओं को अंदर बाँध दिया था। बाट नहीं ठंडी किया है, बाहर ठंडी करूँगी अभी मैं। तो
तो गाइज मैं आ गई किचन में और किचन में मैं बनाऊँगी आज पालक पनीर अपने लंच के लिए, क्योंकि आज हस्बैंड घर पर हैं तो कुछ अलग सा हो जाए। कल मैंने पनीर मंगवाया था तो सुबह हमने पनीर पराठे खा लिए, प्रोटीन अच्छे से मिल जाता है और इस बहाने पनीर भी मतलब बच्चे पनीर पसंद नहीं करते, मेरे को बहुत अच्छा लगता है। बट शाही पनीर, कढ़ाई पनीर वगैरह हम इतना नहीं खा सकते जब हम वेट लॉस जर्नी पर होते हैं, तो मैंने पालक पनीर ही बनाया है और बहुत ही कम तेल में बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने पान, पानी को उबालना रख दिया था, मतलब पालक में दो या एक बॉयल लेके आएँगे और इसकी ग्रेवी बना लेंगे। इससे क्या होता है, इसका टेस्ट अच्छा आता है। तो आप देख सकते हैं मैंने पनीर में कितना थोड़ा सा ऑयल डाला है, सिर्फ एक या डेढ़ चम्मच जो हमारी खाने की चम्मच होती है वो वाली। उसके बाद मैंने एक से डेढ़ ही मतलब जो प्याज थी उसकी ग्रेवी बना ली थी और उसको अच्छे से मतलब सोते कर लेंगे या बिल्कुल ब्राउन कलर की हो जाएगी तब तक इसे भून लेंगे हम, फ्राई कर लेंगे। तो बस अच्छे से ब्राउन कलर की हो गई है। उसके बाद कभी भी पनीर में जीरा वगैरह नहीं डालना चाहिए। कुछ लोग डालते हैं बट मैं कभी नहीं डालती। और उसके बाद यहाँ पर मैंने टमाटर की ग्रेवी भी डाल दी है। दो मीडियम आकार के टमाटर लिए थे मैंने। और यहाँ पर मैं सौ, डेढ़ सौ ग्राम पनीर बनाने वाली हूँ। ज़्यादा नहीं बनाऊँगी, डेढ़ सौ ग्राम पनीर हम दोनों के लिए काफ़ी रहेगा। उसके बाद सूखे मसालों में धनिया, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च और मैंने दो हरी मिर्च पालक की ग्रेवी के साथ भी मतलब कर ली थी, पीस ली थी उसके साथ लहसुन और उसको भी जो अदरक होता है उनको साथ में ही ग्रेवी में पीस दिया था। उसके बाद नमक स्वाद अनुसार डाल दिया, अच्छे से इसको तब तक चलाएँगे तब तक कि मसाले मतलब जो तेल ना छोड़ना स्टार्ट करें। वैसे तेल बहुत ज़्यादा कम यूज़ किया है, फिर भी तेल छोड़ना स्टार्ट कर देंगे, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। उसके बाद जो पालक बॉयल किया था उसको मैंने मिक्सी जार में डालकर अच्छे से ग्रेवी बना ली थी, आप देख सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि पालक बहुत ज़्यादा कम था, ज़्यादा रहता तो आप ज़्यादा भी बन जाता, मतलब इसी सब्ज़ी को हम और ज़्यादा बना लेते, लेकिन पनीर फिर ज़्यादा था। उसके बाद मैंने पनीर को फ्राई नहीं किया है क्योंकि वेट लॉस के लिए पनीर बना रहे हैं, तो बस सिंपल पनीर को मैंने ऐसे ही डाल दिया, मिक्स कर दिया, पाँच मिनट ढककर रख देंगे, पनीर की सब्ज़ी बनकर रेडी है। काफ़ी अच्छी बनी थी, सिंपल तरीके से भी काफ़ी अच्छी चीज़ें बन जाती हैं, हेल्दी तरीके से भी, इसमें बहुत सारे मसाले वगैरह मिलाने की कोई ज़रूरत होती नहीं है। रोटियाँ मैंने सुबह ही सेक ली थी, बस अभी पालक का रायता बनाऊँगी।
तो गाइज़ अभी साढ़े बारह बज गए हैं, आधा घंटा लग गया किचन में। सब्ज़ी बना के आई हूँ, पालक का रायता बना के आई हूँ और जो जूठे बर्तन हुए थे सब्ज़ी को मैंने कटोरी के अंदर डाल दिया, रायते को भी डाल दिया और जो जूठे बर्तन हुए थे वो सारे धोकर आ गई। सुबह का हलवे का भी मतलब वो रखा हुआ था तो उसको भी मैंने धो दिया है। हलवा अभी एक प्लेट के अंदर डालकर रख दिया, कोई खाएगा नहीं, पहले एक बार ही खाते हैं और बच्चे कह रहे थे सुबह ज़्यादा बनाना ज़्यादा बनाना, लेकिन अभी दोबारा कोई नहीं खाएगा। और बारिश बिल्कुल ऐसा हो रहा है कि अभी बारिश आएगी, बाट भी ठंडी करके आ गई। अभी मैं कर लेती हूँ आधे पौन घंटे आराम, उसके बाद मैं खाना खाऊँगी पौने एक, नहीं सॉरी पौने दो बजे या डेढ़ बजे के करीबन। मैं डेढ़ बजे ही खाती हूँ ज़्यादातर। तो एक गिलास पानी और पी लेती हूँ, मेरा दो लीटर पानी हो जाता है लंच से पहले पहले। आज दो लीटर हो चुका है, अभी ढाई लीटर हाँ ढाई लीटर हो जाता है सॉरी फिर उसके बाद डेढ़ लीटर बाद में चार लीटर पानी रेगुलर पीती हूँ। तो आप भी पीजिएगा, गर्मियों में पानी पीना अच्छा होता है और पानी के थ्रू हमारे मतलब स्किन भी अच्छी होती है, ये बात मैंने खुद देखी है, क्योंकि मेरी स्किन पर काफ़ी ज़्यादा मुझे फ़र्क दिखाई दे रहा है। पहले इतने पिंपल्स निकलते थे, मुहासे, झइयाँ मतलब थोड़ा थोड़ा कम होना स्टार्ट हुई है। अभी वन मंथ हुआ है मुझे ये सब कुछ करते हुए तो धीरे धीरे सब कुछ सही हो जाएगा और हाइड्रेट रहते हैं और जिसकी वजह से आप कह सकते हैं मतलब शरीर में जितने भी टॉक्सिन होते हैं वो निकल जाते हैं बाहर।
तो आप पानी पिए ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा और इससे आपको भूख।
तो गाइस अभी शाम के बज रहे हैं साढ़े चार, पशुओं को चारा वगैरह डाल दिया, दोपहर में थोड़ा आराम किया, एक घंटे के करीबन आराम किया, ज़्यादा नहीं किया था। दीदी, हस्बैंड और ए, मतलब डॉक्टर के आने के बाद बुआ जी के यहाँ पर चले गए थे। बुआ जी की तबीयत थोड़ी ख़राब हो रही थी तो मिलने के लिए गए थे और यहाँ पर मेरी बेटी बैठ गई थी मेरे पास ही और मेरे कपड़े काफ़ी ज़्यादा मुझे लूज हो रहे थे, काफ़ी तो टाइट करने थे, फिटिंग करनी थी मुझे। काफ़ी दिन सोच रही थी लेकिन आज सोचा चलो आज मशीन निकाल ही लेती हूँ और ये काम भी करके करती हूँ। पच्चीस से तीस सूट थे लेकिन उनमें से कुछ मैंने जो नहीं पहनने थे वो मैंने रख दिए, किसी को दे दूँगी और कुछ हैं जो ऐसे ही डालने थे, मतलब जो रद्दी हो रहे थे। तो मैंने करीबन बीस सूट रखे थे। बीस सूट की मैंने फ़िटिंग की, उसके बाद उनको आयरन करना महाभारत था क्योंकि काम इतना ज़्यादा था, आयरन करने का भी टाइम नहीं था। तो बस अब फिटिंग फिटिंग करूँगी, उसके बाद बस को पानी वगैरह पिलाऊँगी, काम करना है, खाना बनाना है, बहुत सारा काम करना है रात तक। तो बस यहाँ पर मैं कर रही थी फ़िटिंग और फिटिंग करने के बाद मैं आपसे मिलती हूँ।